रासमन के देवगर में खदान विक्फरी मामले पर घुटाले के आरोप लगे हैं अजमेर के बिजयनगर निवासी पीडित आशीश ने इस पर आरोप लगाया कि उसने साल 2015 में रमेश कूजर से खदान खरीदी थी जिसके सभी खरीद दस्तावेश पीडित के पास है लेकिन खान वभाक के अधिकारियों की मिली भगट से उसे खान आवंटित नहीं हुई इसके चलते पीडित ने आमेट पुलिस स्थाने में मामला दर्स कराया पीडित आशीश का कहना है कि वो पिछले पास साल से न्याय की गुहार कर रहा है लेकिन उसे अभी तक न्याय नहीं मिला है मैं आशीशान निवासी बिजयन अगर मेरी माइस 126.07 जो नोपरा के अंदर है इस माइस में मेरे साथ लाजंदर यादव पूत्र परसराम यादव याशीवा माइस के मालिक एवं रमेश गुजर इन डोनों ने मिलकर के वियूर अचना बना करके मेरी माइस को जो अड़प लिया है इस माइस को जो मेरी माइस है इस माइस को इन्होंने बिलवारा की पार्टी को बेच दिया और इन सब अखो रुपन से अड़ लिए और इस मामले मैंने अमेड धाने के अंदर, अमेड माइनिंग ओफिस में जेपूर, सब जब दोर बादर रहा हूं, लेकिन मेरी सुनवाईं कहीं माइनिंग ओफिस में कहीं भी नहीं हो रही है, मैं जादा हूं इन जो भी दोशी अधिकारी हो और राजिंदर यादव और हमेड गुजर किलाव कारेवी करके हैं,